एक जोती नाम की और एक अमित नाम का लड़का एक दूसरे से प्यार करते थे अमित इतना सुन्दर दिखता था कि उसके पीछे लड़किया पागल थी वो इतना स्मार्ट था और दिखने में तो इतना हैंसम था कि क्या बताए और जोती जोती नॉर्मल लड़की थी वो भी सुन्दर दिखती थी अमित लेकिन दिल का बहुत ही साफ था वो जोती के अलावे किसी भी लड़की के तरफ आख उठा कर नहीं दिखता था और जोती से सच्चा प्यार करता था और जोती जहां थी वो दिखने में बहुत भूली भाली सूरत लगती थी लेकिन थी नहीं वो हर दिन अमित को अंधेरे में रखकर हर रोज लड़के बदलती और उसके साथ में सारडिक संबंद बनाती ऐसे ही बहुत सारे लड़कों को वो एक साथ में रखती थी और यूज करती थी और ये नहीं कि एरा गेरा लड़का आए और उसके साथ में रहे वो हर एक दिन नए नए लड़के अमीर अमीर घराने लड़के से संपर्ख करती थी जो जहां देखती थी कि अमिर लड़का है और उसकी सुन्दर्ता पर पैसे लुटाते भी थे और उससे होटल में ले जाकर उसके साथ में सारडिक संबंद भी बनाती थे ऐसे ही एक दिन एक रमेश नाम की लड़के के साथ में एक दिन होटल जाती है और होटल में एक रूम कमरा लेकर जोती और रमेश दोनों एक दूसरे से सारडिक संबंद बनाने लगते हैं बात करते करते एक दूसरी का जोती रमेश का कपड़ा उतारता है और रमेश जोती का कपड़ा उतारता है और इसी तरह से जोती की खुबसूर्थी देखकर रमेश पागल हो जाता है और रमेश जोती रमेश के खुबसूर्थी को देखकर दोनों एक दूसरे में खो जाते इसे ही दोनों 2 घंडे तक रूम में रहकर यह दूसरे में बाहों में खोए रहते हैं और यह सब रमेश video रिकॉड कर लेता है रमेश video record कर लेता है फिर अगले दीन ऐसे ही फिर से जोती दूसरे लड़की को पटाने की कोशिश करती है और रमेश भी कोई कम नहीं था जोती से बहुत ही ज्यादा तेज था फिर से जोती को फोन करता है और उसे कहता है कि जोती आज फिर से हम लोग चले किसी होटल रूम में बुक करूं क्या तभी जोती कहती है मैं तुम्हें नहीं जानती कौन हो और मुझसे दुआरा कभी बात मत करना मेरा अल्रेडी बॉइफ्रेंड है तब टोन चैञों पर तुरंथ एक वेडियो जाता है जो कि už जोती का वीडियो थे जाती हैं यह दिकवर जॉधि जोती जाती है और वह सोचने लगती है की यह कहां फस गई लेकिन गलत शंगती का गलत नतीजा तो जोती बात मानने कर लाबा उसके पास कोई चारा भी नहीं था इसी तरह रमेश और जोती दुनों हर दिन होटल में जाने लगे और अमित जो था यह सब दे जानता था लेकिन धीरे धीरे जोती पर उसे शक हुआ कि जोती हर दिन शाम के समय में कहां जाती है मुझे उतना बात भी नहीं करती है क्या बात है कहीं मुझे धोखा तो नहीं दे रही है पर एक दिन वह जोती रमेश के साथ में एक होटल रूम लेकर कमरे में सारवेक संबंध बनाती थी इधर बेचारा अमित जो से बेहत प्यार करता था वह हमेशा जोती पर शक नहीं करता था लेकिन शक करने पर मजबूर जोती ही कि वह शक करने लगा और यदर जोती भी इधर सोचने लगी कि इस दलदल से कैसी निकले क्योंकि रमेश इतना गल्स सोच का था कि खूद के साथब आपने दोस्तों पर दे जाता था और रमेश के साथ सारविक संबंध बनाता था और बहुत ही बूरी तरीके से जोती के साथ बहवार भी किया करता जोती के लिए बहुत भारी पर रहा था एक एक साथ एक लड़की के साथ दो दो लड़का जोती के बारे में रमेश को अच्छी तरीके से पता चल गया था कि ये जोती कैसी है तो इसलिए रमेश जोती को शवक सिखाने के लिए वैसा कर रहा था अमित एक दिन उसे रमेश के साथ asked Hotel में जाते देख लेता है और खमें में दोनों को एक साथ में देख लेता है घर अमित बहुत छी नोडेकर रोने लगता है और जोती काता है ऐसा क्या मेरे प्यार में कमी रहा गया था जोती जो तुम मेरे साथ ऐसा किया कि कभी भी तुमने किसी चीज के लिए बूला वो छीज मैं हर चीज को तुमहारे कदमों के निर्शे नडख दिया और साथ हमें शारिष संबंध की बात रही इतनी तुम प्यासी थी मुझसे इतना ही तुमहीं तो मैं तुमसे सच्चा प्यार करता था तुमसे उसे शादी ही कर लिते हैं तुम đây कभी भी कमी मैसूस नहीं होने रिता प्याद झूटा नहीं स्च्चा है जा आमेभी क्भास सुनकर जोती कहते हैं तुम हर चीद मेरी कदमों के निछे ला सकते थे येकर जबvy मैं तुम से सेक्स के बारे में बात करती थी, तुम हमेशा पीछे हड़ाते थी, हमेशा शादी-शादी-शादी करते रहते थे, और मुझे कोई इंट्रेस्ट नहीं है, मुझे हर एक दिन, हर एक लड़का मुझे चाहिए होता है, जो कि तुम से मुझे कभी नहीं मिलते, इसलिए मैं ऐसा कर रही थी, लेकिन आज जो भी हूँ, मैं खुश हूँ, और मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अमित उसकी बातों को सुनकर बहुत ही हैरान होता है, और फिर वहां से गुस्ते से होटल के कमरे से निकल जाता है, और इधर रमीश हमेशा जोती को ब्लै चार लड़का, साथ साथ में कभी पांचे लड़के लाते और उसके साथ होटल में जाकर सार रिक संबन बनाता, इसी तरह जोती बहुत ही कमजोर हो गई थी, करते-करते बहुत पच्तानी लगी कि उसने कितनी बड़ी बलती की है, और एक सच्चे प्यार को देख़ा देने का नतीजा यही होता है, तो दोस्तों, अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सेर करें, और अगर मेरे चैनल पर नहीं है,